फिल्म प्यार किया तो डर्ना क्या से जुड़े अंसुने किस्से 1998 में रिलीज हुई फिल्म प्यार किया तो डर्ना क्या जिसे सोहेल खान ने डायरेक्ट किया था अपने समय की एक यादगार रोमैंटिक कॉमेडी थी इस फिल्म में सल्मान खान, काजोल, अरबाज खान और धरमेंद्र ने प्रमुख भूमिकाएं निभाईं। फिल्म ने बॉक्स आफिस पर सफलता हासिल की और आज भी इसे कई लोग प्यार से याद करते हैं। इसके बावजूद फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने किस्से हैं जो बहुत से दर्शकों को नहीं पता। आज की वीडियो में जानते हैं उसी बारे में सल्मान खान और शर्टलेस सीन की शुरुआत। यह बात तो लगभग सभी जानते हैं कि सल्मान खान की बाडी बिल्डिंग की दीवानगी और उनके शर्टलेस सीन्स के लिए फैंस में जबरदस्त क्रेज है लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि इस ट्रेंड की शुरुआर प्यार किया तो डरना क्या से हुई थी। इस फिल्म में सल्मान ने पहली बार एक गाने ओ ओ ओ जाने जाना में शर्टलेस होकर अपनी बाडी फ्लॉंट की थी। सल्मान की बाडी और उनके इस लुक ने फिल्म की लोकप्रियता को और बढ़ाया। इस सीन के बाद से ही सल्मान के शर्टलेस सीन्स का एक ट्रेंड ब वह काजोल के बड़े भाई और सल्मान खान के प्रेम कहानी के बीच एक महत्वपूर्ण किरदार थे। धरमेंदर के इस कौमिक रोल को दर्शकों ने खूब सराहा और यह उनके करियर के एक अलग पहलू को उजागर करता है। फिल्म की शूटिंग के दौरान धरमेंदर के स थोटे भाई अरबाज खान ने इस फिल्म में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस फिल्म के बाद अरबाज को इंडस्ट्री में एक नई पहचान मिली। सल्मान के साथ अरबाज की जोड़ी को दर्शकों ने बहुत पसंद किया और इस फिल्म के बाद उन्हें क की जुबान पर रहता है लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि यह गाना शुरुआत में फिल्म का हिस्सा नहीं था। इस गाने को बाद में फिल्म में जोडा गया क्योंकि सल्मान के फैंस ने मांग की थी कि एक ऐसा गाना हो जिसमें उनकी बॉडी और फिजीक दिख सके। संगीतकार कमाल खान का गाया हुआ यह गाना इतना लोख प्रिय हुआ कि यह 90 के दशक के चाट बस्टर गानों में शामिल हो गया। काजोल का हटकर किरदार प्यार किया तो डरना क्या। में काजोल का किरदार एक साधारन लेकिन सशक्त लड़की का था जो अपने प्यार के लिए लड़ने से नहीं डरती। इस किरदार में काजोल ने अपनी सरलता और मासूमियत से दर्शकों का दिल जीत लिया। काजोल जो उस समय कई सीरियस और इंटेंस भूमिकाएं निभा रही थी उन्होंने इस हलके फुलके रोमैंटिक रोल में खुद को बखू भी ढाला। सोहेल खान की निर्देशन में पहली फिल्म यह फिल्म सोहेल खान के निर्देशन में बनी पहली फिल्म थी और इसके साथ ही उन्होंने साबित कर दिया कि वह सिर्फ एक्टर ही नहीं बलकि एक प्रतिभाशाली डायरेक्टर भी हैं। सोहेल के निर्देशन में बनी यह फिल्म बोक्स आफिस पर बड़ी हिट साबित हुई और इसे देखकर सभी ने उनकी डायरेक्टोरियल स्किल्स की तारीफ की। धर्मेंदर और सल्मान का स्पेशल बॉंड फिल्म की शूटिंग के दोरान सल्मान खान और धर्मेंदर के बीच खास रिश्टा बन गया था। धर्मेंदर जो पहले से ही सल्मान के बड़े फैन थे उन्होंने सल्मान के काम और उनकी सादगी की काफी तारीफ की। सल्मान भी धर्मेंद्र की इस बात से प्रभावित हुए और दोनों के बीच एक अच्छा बॉंड बन गया.